अगर आप तक नहीं किया है विल बात करते हैं टीवी सीरियल तेरी मेरी डूरियों के अपकमिंग एपिसोड की तो आपने देखा कि कैसे शो के मेकर्स यहां पर साहिबा को प्रेगनेंट बता रही है और इस प्रेगनेंट से ट्विस्ट के साथ में वो कहानी को शायद आगे बढ़ाने का सोच रही है लेकिन सोबात के एक बात हर कोई चीज आपको फेंस को ध्यान में रखकर करनी चाहिए जहां पर जैसे ही यह प्रोमो सामने आया एक तरफ तो अंगर इतने टाइम से गायब है और सीरियल तो से टॉर्चों पर टॉर्चर किये जा रही है तो बैसे में फेंस का क्या रियक्शन है इस खबर को जानने के बाद चलिए आपको बताते हैं जहां कुछ ने कहा इस नए प्रोमो को देखकर कि मैंने तो शो देखना ही छोड़ दिया है तो कुछ ने कहा आज इतने दिन बात कहां से सीरियल अभी भी बक्वास खतम नहीं हो पा रहा है तो कुछ ने कहा I mean Angad is going to be changed for some other actor will play Angad's role तो कुछ ने कहा वाह साहिबा दो दिन में ही pregnant हो गए तो ऐसे तमाम comments के बीच में कुछ ने कहा कि मुझे तो समझ नहीं आता what the hell is going on in this show if sahiba is pregnant then Angad should be with her not with sirat we want them together otherwise no point of watching this nonsense show तो कुछ ने कहा storyline अच्छी नहीं कर सकते तो बंद कर दो सीरियल तो कुछ ने कहा अगर Angad change हुआ तो हम यह सीरियल नहीं देखेंगे तो कुछ ने कहा कोई मुझे बताएगा कि आखर यह बच्चे का choice कहां से आगया तो कुछ ने कहा I hope यह सिफ सपना हो तो कुछ ने कहा कि मुझे तो पहले से ही पता था कि साहिबा का pregnancy track up चलेगा तो कुछ ने कहा सीरियल के धजियां उड़ा दी इतना खुपसूरत शो था तो कुछ ने कहा भाई कसम से अंगद को तो ले आओ इतना stupid कैसे बना सकते हुआ आप लोग स्टोरी लाइन को कि अंगद है नहीं और वो उसके बच्चे की मा बनने वाली है इन शोट सभी लोगों को यहाँ पर मेकर से थोड़ी सी कंप्लेंड है कि पहले अंगद के इस केस को पूरी तरीके से सुलजाने के बाद साहबा की pregnancy का twist आना चाहिए था लेकिन आप लोगों के according क्या लगता है कि showmakers ने जो यह pregnancy twist डाला है कहानी में क्या इससे TRP ratings में बदला आएंगे या पर downfall comment कीचिए साथ में वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें